हाई गाई इस तौकीर आलब हेर तोड़े विया गोईंग तू ट्रांसलेट ए इस्टोरी और इस्टोरी फ्रेंड्स आज जो हम इस्टोरी को ट्रांसलेट करने जा रहे हैं यह एक बहुत दिज्जस्प इस्टोरी है क्या है वो इस्टोरी चलिए पहले सुनते हैं एक किसान मेले से एक सुन्दर गाई खरीदने के बाद घर लोट रहा था उसे रास्ते में एक डकैत मिला उसके पास एक लागी था सुन्दर गाई को देखकर डकैत का मन लालत से भर गया वो धंगाते हुए किसान से बोला यह मेरी गाई है इसे छोड़ दो और अपना रास्त किसान डर गया और वो अपना गाउ डकैत को दे दिया फिर किसान ने डकैत से कहा कि तुमने मेरी जिंदगी भर की कमाई छीन ली है मैं इतना कमजूर हो गया हूं कि अब मैं चल भी नहीं सकता हूं अगर सहारे के लिए अपना डंडा दे दो तो मैं घर चला जाओंगा डकै किसान की बात माल ली और वह अपना डंडा किसान को दे दिया फिर क्या जिसकी लाठी उसी की भैंस किसान ने डंडे की मदस से गाए वापस लिया यह फ्रेंट्स आज का हमारा स्टॉरी जिसे हम इंग्लिस में ट्रॉंसलेट करेंगे तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आप मेरे चैनल उर्दु टु इंग्लिस बाई आलब पर जाएं जहां आपको उर्दु वाले वीडियो मिल जाएंगे हमारा सबसे पहला सेंटेंस है एक किसान मेले से एक सुन्दर गाय खरीदने के बाद घर लोट रहा था फ्रेंड्स, इस्टोरीज कैसे ट्रांसलेट की जाती है इसके डिया मैंने दो ट्रिक बनाए हैं और मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया जहां मैंने कुछ खास रूल्स भी बताया तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो देख चुके हैं और आपको वीडियो नहीं देखे हैं यानि अगर आप वो रूल्स नहीं जानते हैं तो उसे जरूर देखिए ताकि आपको समझ में आ सके कि एक कहाने को ट्रिक से कैसे ट्रांसलेट किया जाता है आईए फ्रेंड्स इसको ट्रांसलेट करते हैं ट्रिक ये फ्रेंड्स जो वर्ट सबसे पहले होगा उसका अंगरेजी हम सबसे पहले लिखेंगे फिर पीछे चलेंगे पीछे से एक एक पहले लिखा है एक किसान और उसका अंग्रेजी होगा अफॉर्मर्ड जो वड़ सबसे पहले था मैंने उसका अंग्रेजी सबसे पहले लिखा अब हम पीछे से एक एक वड़ का अंग्रेजी लिखते हो आगे की हो राएंगे लाश्ट में लिखा है था उसका अंग्रेजी होगा वाज कई बार वाज और कई बार वर लिखा जाता है पार्ट टू में मैंने आपको सिखाया कि वाज वर का क्या यूज है उम्मीद है कि आप पार्ट टू देख चुके हैं और आपको पता है कि word और word में क्या फर्क होता है और इसे कभ यूज करेंगे यहां लिखा है रहा जिसको अंग्रेजी में कहते हैं आई एमजी जो कभी अकेला नहीं लिखा जाता है बगर वाले word के साथ जोइन हो जाता है लोटना मोंगरीजी में काते हैं return और उसमें ent जब add कर देंगे तो लिखा जायगा returning घर को कहेंगे home कईवास घर को home और house भी कहते है मैंने इस पर एक separate वीडियो बनाया हुआ है जहां मैंने बताया है कि घर को home कहें या house कहें वहाँ मैंने ये भी बताया है कि said और told में क्या फर्क होता है people और person में क्या फर्क होता है good और well में क्या फर्क है जबकि दोनों का sense अच्छा होता है तो अगर आप उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो जरूर देखिएगा ताकि आपको बारिकी पता चल सके वो वीडियो मैंने i के symbol में रखा है कि ये बात को अंग्रेजी में कहते हैं after खरीदना को अंग्रेजी में करते हैं by लेकिन ing लगा कर लिखा जाएगा सवाल ये है कि ing क्यों लगाया जाएगा फ्रेंट्स आम तोर पर प्रिपोजीशन टू को छोड़ कर अगर किसी दूसरे प्रिपोजीशन के बाद कोई वोब लिखना पड़ता है तो हम उसको जीरंट के सकल में लिखते हैं यानि उसमें ing लिखते हैं आम तोर पर ऐसा टू के साथ नहीं होता लेकिन टू को छोड़ कर कोई अन्य प्रिपोजीशन है तो आम तोर पर उसमें ing लगता है और इस तरह के वर्ड को हम जीरंट कहते हैं और यहां लिखा हुआ एक सुन्दर गाय तो हम इसका अंगरी जी लिखेंगे अ बीउटिफुल और गाय को कहते हैं गाउन अब आप में से कई सारे इस्टूडेंट सोचेंगे कि मैंने ये तीन वर्ड को एक साथ जोड़ कर क्यूं लिखा मैंने ऐसा क्यूं नहीं किया कि सबसे पहले मैं गाय का लिख देता फिर सुन्दर का उसके बाद एक का तो यही बात मैंने आपको वीडियो के सुरू में बताया कि मैंने जो ट्रिक बनाया हुआ है उसमें कुछ बाते हैं जो आपको जानना चाहिए और वो बाते हैं मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बताया बाइदवे अगर आपको वीडियो नहीं देखे हैं या आपको वो बात नहीं पता है तो इस वीडियो के अंत में मैं उस बात को आपको एक बार और बताऊंगा ताकि आप स्टोरी को फ्रांसलेट करते हुए कहीं कन्फ्यूज न हो जाएं सेक अंगरेजी होगा फ्रांग मेले को कहते हैं दाफेयर और यह कंप्लीट हुआ एक किसान मेले से एक सुन्दर गाय खरी देने के बाद घर लोट रहा था कैसे ट्रांसलेट हुआ फ्रेंट्स जो वर सबसे पहले था मैंने उसका अंगरेजी सबसे पहले लिखा फिर पीछे से एक एक वर का अंगरेजी लिखते हैं आगे की ओर आया फ्रेंट्स कवी बार हिंदी सेंटे सेंज ऐसे होता है जैसे एक किसान मेले से एक सुन्दर गाय खरीद कर घर लोट रहा था तो अगर मैं कहूँ खरीद कर तो भी आग उसको ऐसे ही ट्रांसलेट करेंगे यानि वहाँ सेंज यही है कि खरीदने के बाद और जब हमारा सेंज के बाद होता है तो हम आफ्टर का यूज करते हैं आयए फ्रेंड्स अब इसको ट्रांसलेट करते हैं उसे राज्ते में एक ड्रांसलेट मिला या बात कि एहाँ पर खत्न हो गया इसलिए हम यहां तक ट्रांसलेट करेंगे उसे यानि ही मिला चुकि यह गुजरी हवी बात है, इसलिए मैंने find का second form found लिखा, एक डगायत, एक का अंगरीजी होगा और डगायत को हम डगायत भी कहते हैं, होसरत आप सोचें कि मैंने एक डगायत, दोनों को एक साथ चोड़ कर क्यों लिखा, मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, कि पहले डगायत एक का लिख देता, उसके बाद एक का लिखता, तो इसका answer जानने के लिए आप वीडियो को अंध तक देखिए, अंत में मैंने उस रूल को दुबारा बताया हुआ है, और रास्ते में का अंगरीजी होता है on the way, आये friends अब इसको translate करते हैं, उसके पास एक लाठी थी, इसक लिखेंगे, आप सोचेंगे कि मैंने अपना rule क्यों बदल दिया, आगी तक जो मैंने आपको translation सिखाया, मैंने बोला जो वर्ड सबसे पहले हैं उसका अंगरीजी आप सबसे पहले लिखिए, फिर पीछे से एक एक वर्ड का अंगरीजी लिखते हो आगी क्यों राएगी, अ आफा मेंटू सेंटेस को translate करने के लिए मैंने दो ट्रिक बनाया हुआ है, और कई बार हम इस ट्रिक का यूज करते हैं, जो वर्ड सबसे पहले होता है, उसका अंगरीजी आप सबसे पहले लिखते हैं, बाद वाला का अंगरीजी दूसरे नमबर पर और बीच वाला का कौन सा ट्रिक कब यूज करेंगे, तो आप part 21 देखे, part 21 में मैंने दोनों को एक साथ बताया हुआ है, उसके कांगरीजी होगा he, अगर बात किसी मेल की हो तो हम ही का यूज करेंगे, और past फा कांगरीजी होता है had, कई बार जब मैं classroom में ये बात पढ़ाता हूँ, तो मेरे student पूछते हैं, कि था के लिए तो हम वाज या वर लिखते हैं, तो had क्यों हूँ, तो मैं आपसे कहूँ का friends, जब बात रखनी की हो, तो वाजवर के जगह पर had का यूज करते हैं, यानि इस आरा का मतलब भी है हूँ होता है, और have का मतलब भी है हूँ होता है, had का मतलब भी था, और वाजवर का मतलब भी था, cell be, will be और cell have, will have, दोनों का हिती तक्रीवर एक जैसा होता है, तो इस बात को लेकर student हमेसा confused रहते हैं, मैंने इस पर एक separate वीडियो बनाया हुआ है, जहां मैंने बताया है कि have had और इजारब में क्या फरक है, had और वाजवर में क्या फरक है cell have, will have और cell be, will be में क्या फरक है, और यह वीडियो part 4 है, तो अगर आप यह सोच रहे हैं कि यहां पर had क्यों आया, तो आप part 4 जरूर देखिएगा, आपके सभी doubts clear हो जाएंगे, एक लाथी को कहते हैं a black jack, उसके पास एक लाथी था, he had a black jack, और यह complete हुआ, आयो friends अब इसको translate करते हैं, सुन्दर काय को देख कर, यह एक छोटा चुकडा है जो कॉमा से separate है, तो हम लिखेंगे, देखकर seeing, a beautiful cow, आप सुचिंगे friends, कि seeing क्यों, तो मैं आप से कहुँगा, कि जब इस तरह का expression, जहां हम कहते हैं, कि देखकर या देखते हुए, खाकर या खाते हुए, लि में आई इंजी के साथ बोलते हैं, हलाकि इसे having plus third form की मदद से भी बोला जाता है, हलाकि दोनों के sense में थोड़ा फर्क है, क्या फर्क है, मैंने इस पर एक separate video बनाया हुआ है, आप इस वीडियो को देखिए, जहां आपको your doubts clear हो जाएगा, सुन्दर काय, देखकर seeing a beautiful cow, आए अब इसे translate करते हैं, डकायत का मन लालत से भर गया, डकायत को हम डकायत कहते हैं, का के लिखेंगे apostrophe s, मन को कहते हैं mind, उमीद है कि आप समझ रहे होंगी कि apostrophe s का क्या यूज है, इसका मतलब का, की, के होता है, आगे बढ़ते हैं, भर गया, भर जाना को इंगलिश में कहते हैं field, लेकिन जब बात गुजर जाए, तो हम second form का use करते हैं, और field का second form field होता है, से के लिखेंगे with, छोटा में आप ऐसा समझ सकते हैं, से भर जाना, field with, या से भर गया, field with, और लालत को कहते हैं, greed, डकायत का मन, लालत से भर गया, the cat's mind filled with greed, और ये complete हुआ, आईयो friends अब इसको translate करते हैं, वह धमकाती हुए किसान से बोला, वह कांगरेजी होगा, he, पीछे आईये, बोला, बोला कांगरेजी में speak कहते हैं, लेकिन जब बात गुजर जाए, तो second form लिखा जाएगा, और speak का second form होता है, spoke, से के लिए हम लिख speak to का मतलब होता है, किसी से कोई बात बोलना, और spoke to का मतलब होता है, किसी से कोई बात बोला, और किसान को कहते हैं, the farmer धमकारती हुए, हम लिखेंगे threatening, वह धमकारती हुए किसान से बोला, he spoke to the farmer threatening, और ये complete हुआ, आये अब इसे translate करें, यह मेरी गाया है, इसको कैसे ट्रंस आप्सलेट करेंगे, जो वर सबसे पहले है उसका अंग्रेजी सबसे पहले, बाद वाला का अंग्रेजी दूसरे नमबर पर और बीच वाला का अंग्रेजी तीसरे नमबर पर, यह को अंग्रेजी में कहेंगे this, हाइ को कहेंगे is, मेरी का है my cow, या मेरी का है this is my cow, इसे छोड हम निखेंगे leave it या leave this आप सोचेंगे यह कैसे translate हुआ तो मैं कहांगा friends या एक imperative sentences है और imperative sentences में जो हमारा पहला word होता है यानि वह noun या pronoun जिसे हम subject कहते हैं वह छिपा होता है इसलिए हम पीछे से आगे की और आते हैं छोड़ना को leave कहते हैं और इसे को it कहते हैं अगर आप इस तरह के sentences यानि imperative sentences में confused रहते हैं तो आप इस वीडियो को देखिए यहां आप imperative sentences को detail से जाल सकते हैं और को अगरीजी में कहते हैं and तुम चलते बनो जोड़ सबसे पहले होगा उसका अगरीजी सबसे पहले लिखिए और पीछे से आगे क्यों रहेंगे तुमका अगरीजी होगा you और चलते बनो का मतलब होता है go out यानि यहां से चले जाओ यहां से दफा हो तो हम निखेंगे go out तुम चलते बनो you go out हम यह भी कह सकते हैं you go out है लेकिन इसका sense होगा कि तुम यहां से चलते बनो आईए friends अब इसको translate करते हैं किसान डांकू से डर गया किसान के लिखेंगे the former और सी डर गया कांगरेजी होगा was afraid of अगर यह बात present में है जैसे मैं तुमसे डर जाता हूँ तो आप कहेंगे I am afraid of you यानि present tense में इजारब के साथ afraid of और past tense में वाजवर के साथ afraid of लिखा जाता है तो यह बात उज़र गई है तो मैं लिखूँगा was afraid of यानि डर गया और डांकू को कहते हैं दडड़ा गया बीच में लिखा है और आप लिखिए and आये अब इसे translate करते हैं कैसे करेंगे friends जो वर सबसे पहले होगा उसका अंगरेजी आप सबसे पहले लिखेगा और पीछे स अंगरेजी लिखते आगे की ओर आएंगे वह डांकू को गाये सौब दिया सबसे पहले लिखा है वह हम लिखेंगे ही पीछे आए सौब दिया सौपना को इंग्लिश में कहते हैं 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 लेकिन बात गुजर जाए तो हम सेकेंड फॉर्म का यूज़ करेंगे और वह होगा गाय को कहेंगे दकाउ और डांकू को कहेंगे तू दागायत वह डांकू को गाय सौब दिया और ये कंपलीट हुआ आएए फ्रेंड्स अब इसको ट्रांसलेट करते हैं चंद मिन्टों में इसका अंगरेजी होगा इन फ्यू मिनिट्स कोमा दिजिए अब आएए आगे ट् किसान बोला सबसे पहले लिखा है किसान उसका अंगरेजी हम सबसे पहले लिखेंगे फिर पीछे से आगे क्यों राएंगे किसान को कहते हैं दफ और और बोरा का अंगरेजी होगा इस्पोक तुमने मेरी जीवन भर की कमाई छेंग ली है सबसे पहले लिखा है तुमने हम के लिए हम half plus therad farm या hedge plus third farm का यूज करते हैं और यहां बात मैंने आपको इस video में बताया यहां मैंने आपको बताया head plus third form, hedge plus third form, head plus third form cell half plus third form, और will have plus third form का क्या यूज है उमीद है आप इस video को देख लिये होंगे और आपको ये बात पता है तो छीन लिया है कहा हम लिखेंगे hair plus third form छीनना को snatch भी कहते हैं हम लिखेंगे snatched you have snatched तुमने छीन लिया रहे कमाई यानि the earnings आगे बढ़िए की का अंगरेजी होगा of मेरी जीवन भर का अंगरेजी होगा my whole life तुमने मेरी जीवन भर की कमाई छीन ली है you have snatched the earning of my whole life कैसे translate हुआ जो वर सबसे पहले था मैंने उसका अंगरेजी सबसे पहले लिखा फिर पीछे से एक इक वर का अंगरेजी लिखते वे आगे की और आया और ये complete हुआ आये friends इस कहानी को अब खत्म करते हैं अब मैं इतना कमजोड हूँ कि मैं चल भी नहीं सकता हूँ चलिए friends इसको ट्रांसलेट करते हैं अब now मैं इतना कमजोड हूँ जो वर्ट सबसे पहले उसका अंगरेजी सबसे पहले लिखिए बादबला कंगरेजी दूसरे नमबर पर और जो वाट्स बीच में हैं उसकांगरेजी तीसरे नमबर पर मैं कंगरेजी होगा I, हूं कंगरेजी होगा M और इतना कमजोर को कहते हैं इतना के लिए सो का यूज करते हैं, कमजोर के लिए weak मैं इतना कमजूर हूँ, I am so weak, की that आए अब इसे translate करें, सबसे पहले लिखा है मैं, उसका अंगरेजी होगा I सकता हो का अंगरेजी होता है can, लेकिन जब यह वाड नेगेटिव हो, यानि नाकल आत्मक हो तो हम can के जगह पर can't का यूज कर सकते हैं can't का मतलब होता can not, भीकिरी हम लिखेंगे even और चलना को कहते हैं walk मैं चल भी नहीं सकता हूँ, I can't even walk दया करके, kindly, तुम अपनी लाठी मुझे दे दो जो वाड सबसे पहले होगा, उसका अंगरेजी आप सबसे पहले लिखेंगे दे दो, give, मुझे, me, अपनी लाठी, you, blackjack हो सकते हैं, आप सोचें कि यहां मैंने दोनों को एक साथ चोड़ कर क्यों लिखा, तो, friends, इस वीडियो को लाच तक देखिए, क्योंकि मैं कुछ रूल्स आपको बताऊंगा, जो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था दया करके, तुम अपनी लाठी मुझे दे दो, kindly, you, give me your blackjack दाकू किसान की बात मान लिया, दाकू यानी दड़गाईट, पिछे आई बात मान लिया, बात मानना को इंग्लिस में admit कहते हैं, कई बार जब हम यह कहते हैं बड़ों का कहना मानना तो हम ओबे का यूज करते हैं यानि डाकु ने मान लिया किसान की बात कौमंगरीजी में कहेंगे अगर आप चाहें तो ऐसे मुलिख सकते हैं की के लिए हम अपस्ट्रॉफे एस और अफ दोनों में से किसी का यूज कर सकते हैं डाक को किसान की बात मान लिया अड्मीटेट टू दा फॉर्मर्स पॉइंट और यानि एंड वह लाठी दे दिया सबसे पहरे दिखा हुआ हुआ हम लिखेंगे ए दे दिया देना के तो गीव होता है फ्रेंट से लेकिन जब बात गुजर जाए तो हम सकेंड फॉर्म का यूज करते हैं यानि हम लिखेंगे गेब और लाठी को कहेंगे दब्लैक जैक और वह लाठी दे दिया फिर यानि दें किसान लाठी की मदस से गाय वापस लिया सबसे पहरे रिखा एक किसान हम लिखेंगे दफॉर्मर पीछा ये लिया लेना नगरेजी टेक होता है लेकिन बात गुजर जाए तो टेक का सकेंड फॉर्म टुक का यूज करते हैं वापस बैक गाय दकाव से बाई मदद हैं की ओफ लाठी आप चाहें तो लाठी के लिए इस्टिक भी लिख सकते हैं फिर किसान लाठी की मदस से गाय वापस लिया दें दफॉर्मर तुक बैक दा काव बाई दा हैं आफ बलैचाई और फ्रेंड्स यह कम्पलीट हुआ फ्रेंड्स मैंने यहां एक स्टोरी को ट्रिक से ट्रांसलेट किया फ्रेंड्स अगर आपको मेरा काम पसंद आया यानि अगर आपको लगे कि वाकई मैंने कुछ अच्छा ट्रिक बनाया है तो friends इस वीडियों को जादा से जादा शेर करें मेरी confidence के लिए ताकि मैं आप के लिए हर रोज एक नया lesson ला सकूँ Friends आप हिंदी वाले sentences को इंग्लिस में सांदार तरीके से translate करें या इंग्लिस वाले sentences को हिंदी में translate करें आपको ये बात जानना जरूरी है यानि जो मैंने trick बनाया हुआ है उसके लिए आप इसे जानिये क्योंकि ये exception है और ये आपको translation करने में बहुत helpful होगी तो चलिए friends देखते हैं ये क्या है Friends, always, often, never, just, already ये ऐसे word हैं जो हमेशा main verb से पहले लिखे जाते हैं यानि मुख के लिए के पहले लिखी जाती है अगर आप Hindi वाले sentences को English में translate कर रहे हैं तो चाहें हमेशा कभी-कभी या कभी नहीं कहीं भी लिखा हो आप उनका अंग्रेजी main verb के पहले ही लिखेंगे या अगर आप English वाले sentences को Hindi में translate कर रहे हैं तो इन सभी words का Hindi आप main verb के पहले लिखेंगे आए फ्रेंड्स देखें कि दुसरा exception क्या है फ्रेंड्स also यानि भी अगर आप Hindi वाले sentences को English में translate कर रहे हैं तो जिस noun के साथ भी आया है जैसे तुम भी, मैं भी, वे लोग भी, अमित भी तो जिस noun या pronoun के साथ भी आता है हम उसको उसी के साथ लिखते हैं यानि उस noun या pronoun के बाद also लिखते हैं अगर आप English वाले sentences को Hindi में translate कर रहे हैं तो उस noun के बाद आप भी लिखें तिसरा exception है friends अगर किसी noun के पहले article AN है यानि अगर आप किसी English वाले sentences को Hindi में translate कर रहे हैं और किसी noun के पहले AN आया है तो आप उसको जोड़ कर लिखेंगे और by God अगर आप Hindi वाले sentences को English में translate कर रहे हैं तो अगर किसी noun के पहले एक लिखा है तो आप उन दोनों को एक ही साथ लिखेंगे या अगर किसी noun के पहले adjective आया हुआ है यानि कोई एक ऐसा word आया हुआ है जिसे किसी की खूबी बताई जा रही है तो आप उस word को एक ही साथ जोड़ कर लिखेंगे जैसे खराब इंसान, मोटा लड़का, अच्छा खिलारी तो अगर किसी noun के पहले कोई एक ऐसा word है जो उसके बारे में बता रहा है कि वो ऐसा है या वैसा है इस तरह के word को हम adjective कहते हैं इस पर मैंने एक separate video बनाया हुआ है आपको playlist में मिल जाएगा तो आप उन दोनों words को एक ही साथ लिखेंगे अलग-अलग नहीं करेंगे आयो friends देखें कि अब अगला rule क्या है double timing words friends अगर आपके sentences में कोई दो ऐसा word आया है जिससे दोनों से time का पता चले या समय का पता चले तो आप दोनों को एक ही साथ लिखेंगे जैसे अगर मैं कहूं रोज रात में रोज क्या है एक time बताने वाला word है और रात में इससे भी time का पता चलता है तो आप दोनों को एक ही साथ लिखेंगे अलग-अलग नहीं कर सकते अगर लिखाओ कभी-कभी तो ये एक ऐसा word है जिससे वक्त का पता चलता है और अगर आगे लिखाओ इससे भी वक्त का पता चलता है तो अगर लिखाओ sometime in the morning तो आप दोनों को एक ही साथ translate करेंगे यानि अगर इंग्लिस वाले sentences को हिंदी में translate कर रही है तो आप एक ही साथ उसका हिंदी लिखेंगे बाइगाड अगर हिंदी वाले sentences को इंग्लिस में translate कर रहे है जैसे कभी कभी सुबह में तो आप उसका अंग्रेजी एक ही साथ लिखेंगे अगर लिखा हो everyday in the evening तो आप इसका हिंदी एक ही साथ लिखेंगे प्रतिदीन साम में और बाइगाड अगर हिंदी वाले sentences में लिखा हो तो हर रोज साम में कांग्रेजी एक ही साथ लिखा जाएगा क्योंकि ये दोनों ऐसे words थे जिससे time का पता चल रहा था तो friends ये बात आप याद रखेंगे कुछ और बाते हैं चलिए उसको भी समझते हैं friends जब हम हिंदी वाले sentences को English में translate करेंगे या फिर English वाले sentences को हिंदी में translate करेंगे तो मैं आपसे कहूंगा पहला सब्द या first word तो first word जो होता है वो noun या pronoun होता है यानि जो हमारा पहला word होता है वो कोई noun या pronoun होता है या बात आप याद रखेंगे अक्सर आपके sentences में दो object आ जाते हैं पहला living object और दूसरा non living object अगर आप object के बारे में details से जानना चाते हैं तो मैंने इस पर एक separate video बनाया हुआ है आप इसे देखिए आपके doubts किलियर हो जाएंगे तो friends अगर आपके sentences में दो object है पहला living object यानि वो object जिसके अंदर जान हो और दूसरा non living object यानि वो object जो बेजान हो तो आप तोर पर जो हिंदी sentences होता है उसमें जब आप पीछे से आगे की उराएंगे तो सबसे पहले आपको non living object में देगा और living object बाद में होता है तो जब आप हिंदी वाले sentences को English में translate करें तो सबसे पहले आपको living object लिखना चाहिए और दूसरे नंबर पर non living object लिखना चाहिए या अगर आप English वाले sentences को हिंदी में translate कर रहे हैं और आपके सामने दो object है तो सबसे पहले आप living object को लिखिए और बाद में non living को लिखिए ऐसा करना अच्छा माना जाता है फिर मिलेंगे एक नए narration के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई